ओम स्री गनेश आनम दोस्तों आपका हर्दिक स्वागत है ओम गनपती समधान योटूब चैनल में हम बात करने वाले हैं 11 जनवरी मंगलवार आज के मिसरासी फल के बारे में कि आज के दिन इनको किन चीज़े से फाइदा होगा और किन चीज़े से इनको सावधान रहन होगा और साथ इनका बिजनेस और विबसाय कैसा रहेगा कैरियर कैसा रहेगा घर परिवार कैसा रहेगा और इनकी लव लाइफ कैसी रहेगी और साथ इस स्वास्त के महत्मून ज्यानकारी भी हम आपको देंगे और आज के दिन को और भी अच्छा और बहतर बनाने के लिए एक उपाय भी बताएंगे दोस्तों वीडियो आगे शुरू करने से पहले मेरे आप लगों से रिक्वेस्ट है अगर आप इस चैनल पर नहीं है तो चैनल को सब्क्राइब करें और साथ में नोटिफिक्सन की बेल को भी दबाएं जिससे आप तक समय समय पर नहीं नहीं महत्पू कारी होगी सोभाव में विनम्रता बनाए रखें अन्यता अपने भी आपसे नाराज हो सकते हैं कारिया इस तल पर पूरी बात सुने बिना तीखी प्रकरिया नाहीं दे तो बहतर होगा साथ ही भविश्य की चिंताएं वर्तमान खराब कर सकती हैं कामकाज में छोटी सी गलत पूरी सतरक्ता के साथ काम पूरा करें युवाव के लिए दिन लगबग सामाने रहेगा हेल्थ को लेकर सावधान रहने की बेहत जरूरत होगी खासकर सुगर पेसेंट या हाई बीपी के लोगों को अधिक चिकनाई युक्त भोजन करने से बचना होगा परिवार में सुक सांती के लिए अरध्य देव की पूजा अर्चना से मन सांत होगा और आर्तिक हालात एस्तिर रहेंगे साथी जगड़े और विवास से दूर हैं और स्वास्त के पिरती आपको चौकस रहना होगा जिया दोस्तों आज जीवन साथी की बात को महतु देना होगा और साथी आज आपके लिए क्या नेगिटिव रहने वाला है दोस्तों आज जोखिम के कारियों में सावधानी जरूरी है साथी अनावस्त से खर्चे भी बढ़ सकते हैं बच्चों के भविसे की चिंताय रहेंगी स्वास्त को लेकर मन में चिंताय बनी रहेंगी मन में निरासा का भा दाई भी उत्पन हो सकती हैं दोस्तों अब बात कर लेते हैं आज आपका विफसाय कैसा रहेगा इस समय विफसाय को बढ़ाने के लिए पार्टनर्सिप लाबदायक साबित होगी और कारिय का धायरा भी बढ़ेगा साथी आर्तिकी सिती में भी सुधार आएगा और नोकरी में इस्तान तरांत की संभावना बन रही है साथी साथ प्रतिष्टित लोगों से मुलाकात आपके विफसाय को तुरद गती प्रदान करेगी इसलिए अपने कारियों के प्रति इमानदारी से समर्पित रहें दोस्तों अब बात कर लेते हैं आज आपकी लव लाइप कैसी रहेगी वेवाई की जीवन सुख में रहेगा और प्रेम संबंदों में भी निखार आएगा इससे आप दोनों में नेजदी क्या बढ़ जाएंगी और साथ ही मनोरंजन संबंदी कारियों में भी समय वेतीत होगा इससे दामपत्य जीवन में बदूरता बनी रहेगी प्रेम संबंदों के लिए बहतर समय रहेगा की गई कोशिसों में आपको सफलता अवश्चे प्राप्त होगी दोस्तो अब बात कर लेते हैं आज आपका स्वास्त कैसा रहेगा दोस्तो आपको कई बार आगा किया गया है स्वास्त से संबंदित कोई पुरानी समस्या उत्पन हो सकती है इससे आप गंभीरता से ले और तुरंत इलाज कराएं इसके लिए मेडिटेशन और योगा पर अधिक ध्यान दें जिससे समस्या तुरंत समाप्त हो सके और नियमित योग करें वियायाम करें और अधिक स्वास्त रहें दोस्तो आज आप ये उपाय अवश्य करें हनुआन चालिसा का पाट करें और गुड और चने का प्रसाद बाटें और वानरों को गुड और चने खिलाएं इसके साथ ही 108 बारिस मंत्र का चाप करें ओम स्री हनुमते नमा ओम स्री हनुमते नमा इस प्रकार उपाय करने से आपकी अनुए कुम्मनो कामनाई पूर्ण होंगी दोस्तों आपको भगवान बजरंगबली का सिर्वात प्राप्तों कमेंट में जे हनुमा नवस से लिखें धन्यवाद दोस्तों आपका दिन सुब और मंगल में हूँ